नमस्कार, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे बेसलाइन सर्वे के बारे में। बेसलाइन सर्वे 23 से 28 अगस्त के बीच होना है और इस सर्वे को कैसे लेना है, कैसे रिजल्ट तैयार करना है, ये सभी बातें हम इस वीडियो में जानेंगे। तो लेते हैं इसमें जो विषय है बेसलाइन सर्वे विषयक। गत वर्ष 2020-21 में कोरोना संक्रमण के कारण लंबे समय तक विद्यालय बंद रहे। इस कारण विद्यालयों में नियमित कक्षाओं का संचालन बहुत ही अल्प समय के लिए हो सका। विद्यालय बंद रहने के कारण विद्यार्थियों के सीखने के स्तर पर भी प्रभाव पड़ा है एवं कई विद्यार्थी अपेक्षित ग्रेड स्तर से पीछे रह गए हैं। इसके अतिरिक्त गत सत्र में सभी निर्धारित परीक्षाएं संपन्न नहीं हो सकी, जैसा कि हम जानते हैं। उपरोक्त कारण से उपचारात्मक कक्षाओं के संचालन हेतु वर्तमान में विद्यार्थियों के सीखने के स्तर का आकलन करना होगा। इस हेतु कक्षा 9वीं से 12वीं तक के सभी विद्यार्थियों के लिए एक बेसलाइन सर्वे आयोजित किया जा रहा है। यह सर्वे दिनांक 23 से 28 अगस्त 2021 वाले सप्ताह में स्कूल परिसर में संचालित किया जाएगा। ध्यान दीजिए, यह सर्वे स्कूल परिसर में संचालित किया जाएगा। बेसलाइन सर्वे का उद्देश्य क्या है? कोविड संक्रमण के कारण नियमित कक्षाएं संचालित न होने के कारण विद्यार्थियों के सीखने के स्तर पर हुए प्रभाव का आकलन करना कि वास्तव में बच्चे क्या सीख पाए हैं। बेसलाइन सर्वे के परिणाम के आधार पर विद्यार्थियों के अध्यापन हेतु नीति तैयार करना तथा विद्यार्थियों को उनके सीखने के स्तर के आधार पर विद्यार्थियों के समूह तैयार करना एवं उनके लिए उपचारात्मक कक्षाओं का संचालन करना। बच्चों के द्वारा प्राप्तांकों के आधार पर किए गए प्रश्नों के आधार पर हम यह निर्धारित कर पाएंगे कि बच्चों का स्तर क्या है और उन्हें किस स्तर के अध्यापन की आवश्यकता है। बेसलाइन सर्वे के प्रपत्र का प्रारूप कक्षा 9वीं एवं 10वीं के लिए अंग्रेजी, विज्ञान एवं गणित का तथा कक्षा 11वीं एवं 12वीं के लिए विज्ञान संकाय अर्थात भौतिक शास्त्र, रसायन शास्त्र, जीव विज्ञान एवं गणित एवं अंग्रेजी का बेसलाइन सर्वे किया जाएगा। यहाँ पर एक बात और ध्यान रखना है कि कक्षा 9वीं में हिंदी का भी बेसलाइन सर्वे होना है। सभी कक्षाओं के बेसलाइन सर्वे के प्रपत्र दो भागों में, एक और दो में विभाजित किए गए हैं। भाग एक में वर्तमान कक्षा से 2-3 साल पूर्व पढ़ाई गई विषय वस्तु जो वर्तमान कक्षा के पाठ्यक्रम की विषय वस्तु को समझने में सहायक होगी से संबंधित स्तर का आकलन होगा। भाग दो में पिछले वर्ष की कक्षाओं में पढ़ाई गई विषय वस्तु जो वर्तमान कक्षा के पाठ्यक्रम की विषय वस्तु को समझने में सहायक होगी से संबंधित सीखने के स्तर का आकलन किया जाएगा। कक्षा 9वीं में विज्ञान के अतिरिक्त अन्य विषयों अर्थात हिंदी, अंग्रेजी एवं गणित के बेसलाइन सर्वे हेतु ब्रिज कोर्स का पेपर उपयोग किया जाएगा। जैसे कि प्रतिवर्ष ब्रिज कोर्स का पेपर होता था, उसी तरह से पेपर उपलब्ध होगा।
कक्षा दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं में अंग्रेजी विषय के अतिरिक्त सभी विषयों में एमसीक्यू वैकल्पिक प्रश्न ही होंगे। अंग्रेजी के अतिरिक्त सारे पेपर वैकल्पिक प्रश्नों पर आधारित होंगे। कक्षा नौवीं अंग्रेजी और गणित ब्रिज कोर्स के तीन से पाँच स्तर के और ब्रिज कोर्स के छः से आठ स्तर के कॉम्पिटेंसीज होंगे। इनकी क्षमता जो होगी तीन से पाँच स्तर की होगी पार्ट ए की, और पार्ट बी की छः से आठ स्तर की होगी। कक्षा नौवीं विज्ञान की, कक्षा छः से सात, छठवीं, सातवीं के ऐसे टॉपिक जो कक्षा नौवीं के पाठ्यक्रम से संबंधित हैं। दो से तीन वर्ष पूर्व के टॉपिक लिए जाने हैं, तो ऐसे टॉपिक जो कक्षा छठवीं सातवीं के हैं जो कक्षा नौवीं के पाठ्यक्रम में सम्मिलित हैं, या कक्षा आठवीं के ऐसे टॉपिक जो कक्षा नौवीं के पाठ्यक्रम में सम्मिलित हैं पूछे जाएंगे। कक्षा दसवीं के सभी विषय, कक्षा छठवीं से आठवीं के ऐसे टॉपिक जो कक्षा दसवीं के पाठ्यक्रम से संबंधित हों, कक्षा नौवीं के ऐसे टॉपिक जो कक्षा दसवीं के पाठ्यक्रम से संबंधित हो। इसी प्रकार ग्यारहवीं के सभी विषय जो होंगे, कक्षा नौवीं के ऐसे टॉपिक जो ग्यारहवीं के पाठ्यक्रम से संबंधित हो पार्ट ए में रहेंगे और पार्ट बी में रहेंगे कक्षा दसवीं के ऐसे टॉपिक जो ग्यारहवीं के पाठ्यक्रम से संबंधित हो। बारहवीं के लिए भी है कि पार्ट ए में रहेंगे कक्षा दसवीं के ऐसे टॉपिक जो बारहवीं के पाठ्यक्रम से संबंधित हो और कक्षा ग्यारहवीं के ऐसे टॉपिक जो बारहवीं के पाठ्यक्रम से संबंधित हो पार्ट बी में शामिल हैं। अर्थात हम यह विश्लेषण कर सकते हैं कि नौवीं ब्रिज कोर्स के अतिरिक्त नौवीं ब्रिज कोर्स का जो स्तर है वह तीन से पाँच और छः से आठ स्तर का है, जबकि शेष सभी पेपर का जो स्तर है पार्ट ए का पिछली दो तीन कक्षाओं से संबंधित होगा जो कि वर्तमान कक्षा के पाठ्यक्रम में सम्मिलित हैं, और पार्ट बी का पिछले साल की के पाठ्यक्रम से लिया जाएगा जो कि इस वर्ष के पाठ्यक्रम में शामिल है। बेसलाइन सर्वे का संचालन किस तरह से करना है? विद्यालय में बेसलाइन सर्वे के आयोजन का उत्तरदायित्व संस्था प्राचार्य एवं समस्त शैक्षणिक स्टाफ का होगा। बेसलाइन सर्वे विद्यालय परिसर में ही आयोजित किया जाएगा। बेसलाइन सर्वे के प्रपत्र भाग एक एवं भाग दो का मूल्यांकन विषय शिक्षकों द्वारा किया जाएगा। बेसलाइन सर्वे के अंक वार्षिक परीक्षा परिणाम में सम्मिलित नहीं होंगे। ध्यान दीजिए, ये वार्षिक परीक्षा परिणाम में सम्मिलित नहीं होंगे, केवल एक आकलन है बच्चे की वर्तमान स्थिति का। शिक्षकों से अपेक्षाएं हैं सर्वे से पूर्व क्या-क्या करें। सुनिश्चित करें कि विद्यालय के सभी विद्यार्थियों को सर्वे दिनांक की जानकारी हो एवं वे निर्धारित दिन सर्वे हेतु विद्यालय परिसर में उपस्थित हों।
इस हेतु सभी विद्यार्थियों एवं उनके अभिभावकों के साथ एक पीटीएम आयोजित करें तथा उन्हें सर्वे के सप्ताह में उपस्थित होने के निर्देश दें ताकि सभी 100 परसेंट उपस्थिति हो सके। प्राचार्य की सहायता से बेसलाइन प्रपत्र की प्रिंट आउट तैयार रखें। बेसलाइन प्रपत्र जो कि विमर्श पोर्टल पर अपलोड हो चुके हैं, उनका प्रिंट आउट प्राचार्य महोदय अपने स्तर से करवा लें। प्रत्येक कक्षा के लिए सभी विषयों का सर्वे एक से दो दिन में समाप्त करें। एक से दो दिन में ही सर्वे समाप्त करना है। प्रत्येक स्थिति में 23 से 28 अगस्त वाले सप्ताह में ही सभी विषयों का सर्वे सुनिश्चित करें। सारे सर्वे 23 से 28 की स्थिति में समाप्त हो ही जाएँ। सर्वे के दौरान क्या करना है? समय से प्रारंभ करें। विद्यार्थियों के सर्वे हेतु एक शांत स्वच्छ वातावरण सुनिश्चित करें। सर्वे के प्रश्न हल करने में विद्यार्थियों की सहायता बिल्कुल नहीं करें। यह टेस्ट नहीं एवं नहीं है एवं इसके अंक रिपोर्ट कार्ड में नहीं जोड़े जाएँगे। यह मात्र एक जाँच है जो बच्चे के वास्तविक स्तर को बताएगी। सर्वे के पश्चात जो विद्यार्थी सर्वे के दिन स्कूल में उपस्थित ना हो, उनके अभिभावकों से दूरभाष पर चर्चा करें एवं उन्हें सर्वे हेतु अगले दिन स्कूल बुलाएँ। विद्यार्थी के परिणाम का विश्लेषण कैसे करेंगे? प्रत्येक विद्यालय के सभी विषयों के प्रश्नों का प्रश्नवार विश्लेषण संबंधित विषय शिक्षक करेंगे तथा यह देखेंगे कि कौन-कौन से विद्यार्थी किन-किन प्रश्नों के सही उत्तर नहीं दे पा रहे हैं। यह विश्लेषण 31 अगस्त तक पूर्ण किया जाएगा। प्रश्नवार भी हमें विश्लेषण करना है। सभी विद्यार्थियों का सर्वे करने से यह ज्ञात हो सकेगा कि कौन सा विद्यार्थी किस स्तर पर है। विद्यार्थी के वास्तविक स्तर का अवलोकन हो सकेगा। उसके आधार पर शिक्षक रणनीति बना सकेंगे। विद्यार्थी जिस भाग में उत्तीर्ण होंगे उस आधार पर उनके स्तर की पहचान कर रेमेडियल कक्षाएँ संचालित की जाएँगी। इसके लिए पृथक से गाइडलाइन एवं सहायक सामग्री विमर्श पोर्टल पर उपलब्ध कराई जाएगी। कक्षा नौवीं के विज्ञान विषय के परिणाम एवं कक्षा दसवीं, ग्यारहवीं एवं बारहवीं के सभी विषयों के परिणाम निर्धारित प्रारूप में 31 अगस्त तक विमर्श पोर्टल में प्रविष्ट करें। शेष जो कक्षा नौवीं के विषय हैं वह ब्रिज कोर्स से संबंधित हैं। सभी स्कूलों के लिए सर्वे की कार्रवाई अनिवार्य है, अतः उपरोक्त अनुसार कार्रवाई समय सीमा में सुनिश्चित करें। ये दो प्रपत्र दिए गए हैं। देखते हैं विषयवार जो प्रपत्र बनना है वो इस तरह से बनना है। कक्षा नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं सभी के लिए है। कक्षा कुल नामांकित विद्यार्थी यहाँ पर आ जाएँगे। कितने विद्यार्थियों के पास स्मार्टफोन है वो यहाँ पर आ जाएँगे। कितने विद्यार्थियों के पास टीवी की सुविधा उपलब्ध है यहाँ आ जाएँगे। कितने विद्यार्थियों के पास किसी प्रकार का डिजिटल संसाधन नहीं है।
पार्ट ए में कितने विद्यार्थी उत्तीर्ण हुए, अर्थात आठ से अधिक अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों की संख्या हमें इस कॉलम में भरनी है और पार्ट बी में कितने विद्यार्थी उत्तीर्ण हुए, अर्थात आठ से अधिक अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों की संख्या हमें यहाँ पर भरनी है। दोनों पार्ट में आठ से अधिक अंक लेने वाले भी विद्यार्थी हो सकते हैं, एक पार्ट में कम दूसरे पार्ट में अधिक अंक लेने वाले विद्यार्थी भी हो सकते हैं। अलग-अलग प्रकार के विद्यार्थियों के लिए स्तर तैयार हैं। अब यहाँ पर हमें यह देखना है कि कितने विद्यार्थियों के पास स्मार्टफोन की सुविधा है। यदि टीवी की भी सुविधा है और स्मार्टफोन की भी है तो उसे हम यहाँ पर नोट करेंगे। शेष जो बच गए विद्यार्थी उनमें से कितनों के पास टीवी की सुविधा उपलब्ध है उसे हम यहाँ पर फिल करेंगे और कितनों के पास डिजिटल संसाधन उपलब्ध नहीं है उसे हम यहाँ भरेंगे। तो इन तीनों कॉलमों का योग कुल नामांकित विद्यार्थियों की संख्या के बराबर होना चाहिए। अब आगे देखते हैं, यहाँ पर कक्षा नौवीं के ब्रिज कोर्स के विषयों अंग्रेजी, हिंदी और गणित के परिणाम नीचे दिए गए प्रारूप में विमर्श पोर्टल में भरें। देखिए, पहले तो विषय दिया गया है, कुल नामांकित विद्यार्थियों, कुल नामांकित विद्यार्थी यहाँ पर लिखना है हमें। कितने विद्यार्थियों के पास स्मार्टफोन सुविधा उपलब्ध है, कुल विद्यार्थियों में से कितने स्मार्टफोन रखते हैं, कितने विद्यार्थियों के पास टीवी की सुविधा उपलब्ध है, जो विद्यार्थी शेष बच गए उनमें से कितनों के पास टीवी है और कितने विद्यार्थियों के पास किसी प्रकार का डिजिटल संसाधन नहीं है, वो यहाँ पर लिखना है। जीरो से बीस अंक प्राप्त करने वाले, चूंकि ब्रिज कोर्स के पेपर पचास अंक के होंगे, अतः जीरो से बीस अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों की संख्या यहाँ पर, इक्कीस से चालीस अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों की संख्या यहाँ पर और इकतालीस से पचास अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों की संख्या हमें अंतिम कॉलम पर देनी है। इस तरह से हमें विद्यार्थियों का परिणाम तैयार करना है। इकतीस अगस्त के पूर्व परिणाम को विमर्श पोर्टल पर अपलोड भी करना है। यहाँ पर हम देख लेते हैं कि पेपर किन किन के होने हैं। कक्षा नौवीं के हिंदी, अंग्रेजी, गणित विज्ञान के पेपर होना है। कक्षा दसवीं के अंग्रेजी, गणित विज्ञान के पेपर होना है। ग्यारहवीं के भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान, गणित एवं अंग्रेजी के प्रपत्र उपलब्ध होंगे। बारहवीं के भी भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान, गणित एवं अंग्रेजी के प्रश्न पत्र उपलब्ध होंगे। यदि किसी अन्य संकाय के विद्यार्थी ने भी यदि अंग्रेजी विषय लिया है तो उन्हें भी इस प्रपत्र को हल करना होगा। तो इस तरह से हमें बेसलाइन सर्वे पूर्ण करना है।